नमस्कार आप देख रही है नेक्स्ट नाइन लाइफ पर जब प्रभास कृतिस एनन और सैफ अली खान की फिल्म आदेपुरुष यहां इतने सारे विवादों का सामना कर रही है तो वही अब ओम राउत की कास्टिंग को लेकर के बड़ा खुलासा हुआ है आपको बता दे कि ओम राउत की फिल्म आदेपुरुष में रामण के किरदार को लेकर के अक्सर बात गी जा रही थी तो वहीं यह भी पता चला है कि ओम राउत के पहली पसंद सैफ अली खान नहीं थी तो आखिर कौन थे उम्राउत के पहली पसंद जो डायरेक्टर इस फिल्म में लंकेश का रोल देना चाहते थे बताते चले कि आदेपुरुष जैसे ही फिर सिनेमा घरों में रिलीज हुई वैसे ही इस पर जो विवाद है वो बढ़ता जा रहा है डायलोक्स को लेकर के और रमायर की गलत चरित्रन को लेकर के विरूद किया जा रहा है वहीं दूसरी और लोग सैफ अली खान द्वारा लंका के राजा रावर की भूमे का निभाने से कुछ नहीं है लेकिन आज हम कुछ ऐसा बताने चा रहे हैं जो आपको चौका देगा दरसल लंकेश के रोल में ओमराउट की पहली पसंद सैफ अली खान नहीं थे जो जिन फिल्म की पहली जलक सामने आई थी उसी दिन लोगों ने सैफ अली खान के रावर का किरदार निभाने का पुरजोर विरोध किया था लोगों का मानना था कि रावर विद्वान था और सैफ अली खान इस रोल के लिए ठीक नहीं बैठते लेकिन क्या आप जानते हैं कि दशानन का किरदार निभाने के उम रावर ने सैफ अली खान से पहले किसको चुना था आदेपुरश रावर की भूमिका निभाने के लिए सैफ अली खान को साइन करने से पहले इस फिल्म में अन्य बॉलिवड अभी नेताओं को आफर दिया गया लेकिन उन लोगों ने इस आफर से इंकार कर दिया उम रावत ने जिस अभी नेता को ये किरदार ओफर किया था वे कोई और नहीं बलकि ताना जी दा अन्सॉंग वारियर के मुख्य किरदार निभाने वाले अजय देवगन थे आदेपुरुष के निर्माता ने फिल्म में रावण की भूमी का निभाने के लिए अजय देवगन से समपर्क किया था लेकिन उन्होंने इस आफर को स्विकार करने से मना कर दिया रिपोर्ट्स की माने तो अजय देवगन अपनी शेड्यूल में इतना बिज़ी थी कि उन्होंने आदेपुरुष में रावण की भूमी का निभाने से इंकार कर दिये अजय देवगन इस से पहले ओम रावट के साथ ताना जी में काम कर चुके हैं लेकिन उसके बाद उन्होंने इस फिल्म के लिए इंकार कर दिया था जिसके बाद ओम रावट ने सैफ अली खान को चुना और अब उस पर विवाद गहराता जा रहा है अब देखना यह है कि फिल्म की कास्ट जो फिल्म में बदलाव करने के लिए बात कर रही है क्या वैसा बदलाव कर पाती है या नहीं